यह है इंडिया का पहला स्मार्टफोन जो आता है IP69 वाटरप्रूफ के साथ में। जी हाँ, IP69 रेटिंग मिला है इसी स्मार्टफोन को, पहला इंडियन स्मार्टफोन बन जाता है IP69 में। और इस वीडियो में इसी स्मार्टफोन के बारे में बात करेंगे। हेलो व्यूअर्स, Unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं इमरान। आज मेरे पास जो डिवाइस है ये है Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone है। जी हाँ, देखिए किस तरीके से मैं इस फोन को यहाँ पे धो रहा हूँ वॉशिंग मशीन में और काफी एक्सट्रीम लेवल का यहाँ पे टेस्ट करके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ Oppo F27 Pro Plus को। तो इस वीडियो पे बने रहिएगा। और इसी Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone को हम एक्सट्रीम लेवल में जाके टेस्ट करेंगे। जी हाँ, इस स्मार्टफोन के ऊपर यहाँ पे गाड़ी को चढ़ा देंगे महिंद्रा स्कॉर्पियो एन और साथ ही साथ इसी महिंद्रा थार को इसी फोन के ऊपर चढ़ाएंगे, देखेंगे इसका ड्यूरेबिलिटी कैसा है, इसका जो टिकाऊपन है वो कैसा है। तो इस वीडियो पे बने रहिएगा। और Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone में दो अलग अलग कलर है, dusk pink and midnight navy. दोनों कलर को इस वीडियो में दिखाएंगे। कौन सा कलर आपको बेस्ट लगता है नीचे कॉमेंट सेक्शन पे आप अपने राय जरूर रखिएगा। और ये रहा दोस्तों Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone की बॉक्स कुछ इस तरीके से नजर आता है। और इसी बॉक्स के अंदर यहाँ पे जो डस्क पिंक कलर है ये है two fifty six G B ROM variant के साथ में। जी हाँ, डिवाइस में दो अलग अलग वेरिएंट है, eight G B one twenty eight G B और eight G B two fifty six G B. और यहाँ पे देखिए डस्क पिंक कलर में Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone बहुत ही खूबसूरत लुक्स एंड डिजाइन के साथ ये स्मार्टफोन है। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन में और एक कलर है जो है मिडनाइट नेवी कलर, जो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है। जी हाँ, यहाँ पे देखिए जो कलर है ब्लू जैसा इसी स्मार्टफोन की कलर है और दोनों ही काफी इंटरेस्टिंग कलर है, काफी इंटरेस्टिंग लुक्स के साथ ये स्मार्टफोन है। और इसी स्मार्टफोन की जो बैक बॉडी है इको लेदर के साथ में आता है, जो काफी खूबसूरत लग रहा है। और डिवाइस की बैक बॉडी में यहाँ पे दो अलग अलग यहाँ पे टेक्सचर बना हुआ है। देखिए बीच में यहाँ पे मार्बल फिनिश के साथ में oppo का ब्रांडिंग के साथ में खूबसूरत डिजाइन दिया गया है और दोनों तरफ यहाँ पे सेम डिजाइन नजर आ रहा है। और यहाँ पे जो रिंग बना हुआ है स्टील का रिंग यहाँ पे बताया गया है, मुझे नहीं पता कि स्टील है या प्लास्टिक है। और इसी स्मार्टफोन की बैक बॉडी में डुअल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है, साथ में एलईडी फ्लैश है। वैसे मैं दोनों स्मार्टफोन की जो लुक्स है, डिजाइन है काफी अच्छा है, दोनों ही कलर काफी बेस्ट है। मुझे खास करके ये जो डास्क का पिंक कलर है ये सबसे बेस्ट यहाँ पे कलर लगा, जो डास्क का पिंक है। वैसे मैं आपको इसी स्मार्टफोन की कौन सा कलर बेस्ट लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। अगर फीचर्स के ऊपर बात करूं तो डिवाइस में एट जीबी रैम है, one twenty eight G B ROM है। इसके अलावा डिवाइस में जो अपर वेरिएंट है ये वाला variant eight G B RAM and fifty six G B ROM के साथ में आता है। इसके अलावा डिवाइस में जो चिपसेट दिया गया है प्रोसेसर मीडियाटेक की तरफ से दिया गया है, मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050, काफी अच्छा खासा चिपसेट है गेमिंग एंड स्पीड के मामले में two point six gigahertz clock speed के साथ में एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। डिवाइस की बैक बॉडी में यहाँ पे डुअल रियर कैमरा दिया गया है sixty four plus two megapixel का एंड इसी डिवाइस में आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। तो काफी अच्छा खासा यहाँ पे फीचर्स है इसी स्मार्टफोन में। और डिवाइस की जो डिस्प्ले है खूबसूरत कलरफुल यहाँ पे डिस्प्ले नजर आ रहा है, सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का यहाँ पे फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में थ्री डी कर्व शेप में इसी स्मार्टफोन में डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। इसी डिवाइस की बैटरी के ऊपर बात करूँ तो फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी के साथ में ये स्मार्टफोन है और साथ में सिक्सटी सेवन वाट फास्ट सपोर्ट के साथ ये स्मार्टफोन। डिवाइस की बैक बॉडी में आर्मर बॉडी दिया गया है, तो ड्यूरेबिलिटी के मामले में काफी अच्छा खासा ये डिवाइस रहेगा। और फ्रंट में यहाँ पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है।
और इसी डिवाइस को जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है, डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है, जो काफ़ी फास्ट है और सिक्योर भी है। और इसी डिवाइस में जो यहाँ पे कैमरा स्पेसिफिकेशंस दिया गया है, यहाँ पे देखिए क्वालिटी किस तरीके से नजर आ रहा है। आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, काफ़ी अच्छा खासा डिटेल के साथ में यहाँ पे सेल्फी नजर आ रहा है। और डिवाइस के रियर कैमरा के साथ भी काफ़ी सारा फोटोज मैंने यहाँ पे क्लिक किया है। चलिए आप लोगों के साथ यहाँ पे दिखाते हैं। ये रहा दोस्तों रियर कैमरे के साथ फोटोज मैंने क्लिक किया है नाइट मोड में, और यहाँ पे जो रिजल्ट है, आउटपुट है, काफ़ी अच्छा है इसी स्मार्टफोन की, Oppo F twenty seven Pro plus five G smartphone की। और यहाँ पे देखिए डिटेल वगैरह sixty four plus two megapixel, लेकिन मेरे ख्याल से सेल्फी काफ़ी कम दिया गया है, ओनली एट मेगापिक्सल दिया गया है। मेरे ख्याल से कम से कम थर्टी टू मेगापिक्सल होना चाहिए था। और इसी डिवाइस की कौन सा कलर आपको बेस्ट लगा, ये जो डास्क पिंक है ये, या फिर आपको यहाँ पे जो मिडनाइट नेवी कलर दिया गया है वो बेस्ट लगा? नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए कि कौन सा कलर इसी स्मार्टफोन में आपको बेस्ट लगा। और डिवाइस में जो भी फीचर्स दिया गया है प्राइस रेंज के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। डिवाइस की अगर प्राइस बताऊँ तो twenty seven thousand nine hundred eighty nine rupees, यानी ऑलमोस्ट ट्वेंटी एट थाउजेंड का ये स्मार्टफोन है, अट्ठाईस हज़ार का स्मार्टफोन है, eight G B one twenty eight G B variant में। और डिवाइस के eight G B two fifty six G B variant का प्राइस है twenty nine thousand nine hundred eighty nine rupees, यानी ऑलमोस्ट थर्टी थाउजेंड का ये स्मार्टफोन है। तो तीस हज़ार में आपको बढ़िया फीचर्स वाला स्मार्टफोन मिल रहा है। और खास करके डिवाइस में जो भी यहाँ पे स्पेसिफिकेशंस दिया गया है ड्यूरेबिलिटी के मामले में काफ़ी अच्छा है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस और इंडिया का पहला स्मार्टफोन है I P sixty nine rating के साथ में। जी हाँ, वाटर प्रूफ है ये स्मार्टफोन। पानी के अंदर 10 मिनट तक रख दो, डिवाइस को कुछ नहीं होने वाला है। तो काफी एक्सट्रीम लेवल का यहाँ पे काफी सारा यहाँ पे मैंने टेस्ट किया है एंड उसके बावजूद भी इस फोन के अंदर यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं गया, ना ही यहाँ पे जो कैमरा पार्ट है उसमें गया है। तो जो मैंने यहाँ पे टेस्ट किया है उन सभी टेस्ट को यहाँ पे आप लोगों के साथ दिखाऊंगा। और ये इंडिया का पहला स्मार्टफोन है, 360 डिग्री यहाँ पे आर्मर बॉडी दिया गया है, Damage Proof है ये स्मार्टफोन। अचानक से ये स्मार्टफोन आपके पॉकेट से गिर जाए तो डिवाइस को कुछ नहीं होगा। इस तरीके से इस स्मार्टफोन को बनाया गया है, इस स्मार्टफोन को बॉडी को बनाया गया है। तो ट्वेंटी एट थाउजेंड में बहुत अच्छे अच्छे फीचर्स इसी स्मार्टफोन में है Oppo F twenty seven Pro plus five G smartphone में। और डिवाइस काफ़ी हल्का पतला है, काफ़ी लाइट वेट स्मार्टफोन है और थिन भी है। हंड्रेड एंड सेवेंटी सेवन ग्राम इस फोन की वेट है और जो थिकनेस है seven point five M M thickness के साथ ये स्मार्टफोन। और डिवाइस की जो यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन है लेटेस्ट, यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन 14 दिया गया है और कलर ओएस यहाँ पे लेटेस्ट हमें 14 मिलता है। तो सभी स्पेसिफिकेशंस कहीं ना कहीं अच्छा है Oppo F twenty seven Pro plus five G smartphone की डिवाइस की प्राइस रेंज के हिसाब से। अब चलिए इसी स्मार्टफोन की जो durability test है I P sixty nine and यहाँ पे 360 डिग्री जो यहाँ पे Damage Proof दिया गया है आर्मर बॉडी के साथ में, क्या ये टिक पाता है या नहीं, चलिए इस वीडियो में देखेंगे। पहले जो नॉर्मल टेस्ट है वो कर लेता है, क्योंकि अचानक से हमारा जो फ़ोन है वो पानी के अंदर चला जाता है। तो फ़ोन को ज़्यादातर जो नॉर्मल फ़ोन होते हैं उनमें पानी घुस जाता है अंदर, डिस्प्ले ख़राब हो जाता है। तो इस फ़ोन के साथ क्या होता है चलिए यहाँ पे देखते हैं। कम से कम यहाँ पे पाँच छः दस मिनट रखेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे लगभग पाँच मिनट हो चुका है और अब देखते हैं डिस्प्ले कैसा है, क्या डिस्प्ले के अंदर पानी गया है या नहीं। एंड उसके बाद जो एक्सट्रीम लेवल का टेस्ट है वो करेंगे। यहाँ पे देखिए डिस्प्ले ओके है, बिल्कुल भी कुछ नहीं हुआ है। और यहाँ पे देखिए पानी कैमरा के अंदर बिल्कुल भी नहीं आ गया है। पहला टेस्ट में ये स्मार्टफोन पास हो जाता है। अब चलिए गर्म पानी के अंदर इस स्मार्टफोन को डालते हैं, क्योंकि दिखाया गया है एडवर्टाइजमेंट में उबला हुआ पानी के अंदर फ़ोन को डुबाया जाता है, फ़ोन को कुछ नहीं होता। तो सेम लेवल के यहाँ पे मैं भी टेस्ट करूंगा। तो सबसे पहले चलिए पानी को गर्म करते हैं एंड देखते हैं फ़ोन को कुछ होता है या नहीं। और यहाँ पे देखिए पानी के अंदर डाल दिया, गर्म पानी पूरी तरीके से हो चुका है और फ़ोन को यहाँ पे पानी के अंदर डाल दिया है। एंड चलिए उठाते हैं एंड देखिए फ़ोन ओके कंडीशन में है, बिल्कुल कुछ नहीं हुआ है। तो काफ़ी सारा यहाँ पे टेस्ट कर रहा हूँ, अब तक फ़ोन को कुछ नहीं हुआ है, फ़ोन ओके कंडीशन में है। तो पूरी गर्म पानी के अंदर डालने के बाद भी फ़ोन को कुछ नहीं हुआ है। अब चलिए इसी स्मार्टफोन को वॉशिंग मशीन के अंदर डाल दिया है हमने। अब इसको चालू करते हैं वॉशिंग मशीन और देखिए फ़ोन कुछ इस तरीके से घूम रहा है वॉशिंग मशीन के अंदर। अब तो कुछ ना कुछ इस फ़ोन को होगा ऐसा लगता है, लेकिन भाई साहब चलिए इससे निकालते हैं और ये देखिए फ़ोन अभी भी जिंदा है, अब तक कुछ नहीं हुआ है, फ़ोन बिल्कुल ओके कंडीशन में है, वर्किंग कंडीशन में है। अब चलिए इसको धो डालते हैं क्योंकि फ़ोन को कुछ नहीं होने वाला है। I P sixty nine rating के साथ में है, इंडिया का पहला स्मार्टफोन है जो I P sixty nine है, तो वाटर रेजिस्टेंट के मामले में काफी अच्छा डिवाइस है।
oppo ने क्लेम किया है कि ये फ़ोन ड्यूरेबिलिटी के मामले में one of the best smartphone है और मैं दो तीन दिन से इस स्मार्टफोन को यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ और फ़ोन ड्यूरेबिलिटी के मामले में सच में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। फ़ोन को पानी में गिराया कुछ नहीं हुआ, यहाँ पे लगभग 100 डिग्री के आसपास यहाँ पे गर्म पानी में इस फ़ोन को डाला है, फिर भी फ़ोन को कुछ नहीं हुआ। अभी भी ये फ़ोन चल रहा है मेरे हाथ में। वैसे मैं डिवाइस को आज एक्सट्रीम लेवल में जाके टेस्ट करने वाले हैं। जी हाँ, इस फ़ोन को यहाँ पे पानी में डुबाएंगे, आप लोगों को लाइव दिखाएंगे किस तरीके से ये फ़ोन ख़राब होता है या नहीं, या फिर इसका जो नेक्स्ट लेवल का गाइस durability test है जिसके ऊपर आज यहाँ पे गाड़ी को उठाएंगे। जी हाँ, हैवी गाड़ी महिंद्रा का स्कॉर्पियो एन देख सकते हो, इसी गाड़ी को प्रो प्लस फाइव जी स्मार्टफोन के ऊपर चढ़ाएंगे और फ़ोन को कुछ होता है या नहीं दिखाने वाले हैं। तो गाइस इस वीडियो पे बने रहिएगा। और चलिए सबसे पहले इसका जो Water Test है वो कर लेते हैं एंड देखते हैं कि आ, कैसा है ड्यूरेबिलिटी के मामले में। खास करके यहाँ पे बारिश में पूरा दिन अगर ये फ़ोन गीला हो जाए ना, कुछ नहीं होने वाला है इस फ़ोन को, क्योंकि ये इंडिया का पहला I P sixty nine water and dust proof के साथ ये स्मार्टफोन आता है और इंडिया का पहला स्मार्टफोन बन जाता है जिस बजट रेंज में ये स्मार्टफोन आता है twenty seven thousand nine hundred ninety nine rupees. और इस बजट रेंज में कोई भी स्मार्टफोन में आपको I P sixty nine नहीं मिलता और ये इंडिया का पहला ही एक ऐसे स्मार्टफोन है जिसमें I P sixty nine rated मिलता है। और ये जो स्मार्टफोन है इसमें फीचर्स कुछ आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। डिवाइस में एट जी बी रैम है, one twenty eight G B ROM है, इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवन थाउजेंड फिफ्टी जैसा एक पावरफुल फाइव जी चिपसेट भी प्रोवाइड कर दिया गया है और I P sixty nine water and dust resistant ये स्मार्टफोन है। और बैटरी के मामले में डिवाइस काफ़ी अच्छा है, पाँच हज़ार मिली एम्पियर का बैटरी इस स्मार्टफोन में मिलता है। और इसमें जो आपको रैम मिलता है एडिशनल एक्स्ट्रा रैम मिलता है वन एट जी बी के साथ में एडिशनल एट जी बी। और डिवाइस में और एक वेरिएंट आता है eight G B one twenty eight G B variant और डिवाइस में eight G B two fifty सिक्स जी बी और एक वेरिएंट है। और इसी स्मार्टफोन में दो अलग अलग कलर है। ये जो कलर है ये है ब्लू कलर, जिसका नाम दिया गया है नेवी, कुछ नेवी ब्लू कलर का नाम मिडनाइट नेवी इसी स्मार्टफोन के कलर का नाम दिया गया है।
Midnight navy midnight navy
और इसी स्मार्टफोन में और एक कलर आता है जो डार्क का पिंक है।
pink.
Pink colour and blue colour, ये दो अलग अलग कलर में ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। एंड डिवाइस में दो अलग अलग वेरिएंट है, eight G B, one twenty eight G B और eight G B, two fifty six G B. Display के ऊपर बात करूँ तो यहाँ पे थ्री डी कर्व शेप में खूबसूरत यहाँ पे डिस्प्ले नजर आ रहा है। देखिए एमोलेड स्क्रीन दिया गया है सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का थ्री डी कर्व शेप में और डिवाइस के डिस्प्ले बहुत ही बढ़िया है, काफी तगड़ा है। कैमरा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर बात करूँ तो इसमें sixty four plus two megapixel का डुअल रियर कैमरा प्रोवाइड कर दिया गया है बैक बॉडी में और डिवाइस के फ्रंट है एट मेगापिक्सल। कैमरा के मामले में ओके है, ठीक ठाक डिवाइस है, इतना ज्यादा बेहतरीन तो मैं नहीं कहूंगा, ठीक ठाक है, ओके क्वालिटी एवरेज परफॉर्मेंस आपको देगा। लेकिन जिस बजट रेंज में ये स्मार्टफोन आता है उस बजट रेंज के हिसाब से जो भी स्पेसिफिकेशन दिया गया है काफी तगड़ा है, काफी बढ़िया है। डिवाइस में जो फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है डिस्प्ले के अंदर। अब चलिए इसका जो durability test है वो सब कर लेते हैं। और डिवाइस को यहाँ पे सबसे पहले पानी में गिराते हैं, जो नॉर्मल टेस्ट है, सिंपल टेस्ट है, जो आसा, आसानी से कोई भी स्मार्टफोन झेल लेता है। तो यहाँ पे फ़ोन को मैंने यहाँ पे डाल दिया है इसी के अंदर और यहाँ पे देखिए पूरी तरीके से डुबा दिया। और फोन को कुछ इस तरीके से आधा घंटा तक रख दो, oppo ने क्लेम किया तो फोन को कुछ नहीं होने वाला है। तो खास करके बाकी एक्सपेरिमेंट आप मत करना बिल्कुल भी, सिर्फ आप Water Test कर सकते हो, क्योंकि वो थोड़ा रिस्की हो जाता है फ़ोन के लिए कहीं ना कहीं, क्योंकि ये फ़ोन ही आखिर, क्योंकि बैक बॉडी पॉलीकार्बोनेट से बना हुआ है और फ्रंट यहाँ पे ग्लास से बना हुआ है, तो फ्रंट में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस टू का प्रोटेक्शन मिलता है। तो फोन को तो भाई साहब यहाँ पे पानी में कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि मैं चार पाँच दिन एक्सपेरिमेंट ही कर रहा हूँ। और फोन को कुछ इस तरीके से आप फेंक दो भाई साहब, फोन को कुछ नहीं होने वाला है। जी हाँ, फोन को बार बार कुछ इस तरीके से फेंकोगे ना, कुछ नहीं होने वाला है फोन को। तो खास करके फोन तो बेस्ट ही है गाइस इस बजट रेंज में ड्यूरेबिलिटी के मामले में। यहाँ पे देखिए मैंने काफ़ी बार इसको यहाँ पे अलग अलग तरीके से यहाँ पे डालने की, गिराने की कोशिश की है, फिर भी फ़ोन अभी तक ओके है। ये देखिए फ़ोन को कुछ नहीं हुआ अभी तक, लेकिन नेक्स्ट लेवल में क्या फ़ोन झेलता झेल पाएगा या नहीं वो देखने वाला है। अब चलिए इसको वॉशिंग मशीन के अंदर डालते हैं। जो एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे हमने देखा है आ, उसमें आ, दिखाया गया है कि वॉशिंग मशीन के अंदर डाल दो, कुछ नहीं फ़ोन को होने वाला है। और अब यहाँ पे वॉशिंग मशीन को यहाँ पे स्विच करते हैं और ये तो के मामले में टेस्ट है जो यहाँ पे कार इसके ऊपर चढ़ाने वाले हैं, महिंद्रा स्कॉर्पियो एन, जो बहुत ही ज़्यादा हैवी ये गाड़ी है। अब चलिए इसको टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि ये ज़िंदा रहता है या नहीं। कोई भी वीडियो एक सेकंड के लिए कट नहीं करूँगा क्योंकि ये ओरिजिनल दिखना चाहिए और मैं यहाँ पे लाइव टेस्ट कर रहा हूँ आप लोगों को। और यहाँ पे देखिए ये फ़ोन है, डिस्प्ले भी ठीक है, ओके है फ़ोन, कुछ नहीं हुआ है। आप फ़ोन को यहाँ पे रखते हैं एंड यहाँ पे आप इसके ऊपर चलिए गाड़ी को चढ़ाते हैं।
रो रो ओ खटायो ना सीधा आयो। ओ सीधा आओ। ओ बाओ आओ। आओ।
अभी मैंने इस फोन को यहाँ पे, या भाई साहब Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone अभी भी जिंदा है, फोन को कुछ नहीं हुआ है। यहाँ पे चलिए फोन को यहाँ पे धो डालते हैं एंड यहाँ पे आप लोग को दिखाते हैं। ये देखिए Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone। और क्या झेलेगा भाई साहब, यहाँ पे फोन को गिराया है, फोन को पानी में डाला है, गर्म पानी में डाला है, फोन को यहाँ पे पानी के अंदर रखा है, फोन के ऊपर महिंद्रा स्कॉर्पियो एन को उठाया है, और कितना झेलेगा। लेकिन अभी भी फोन देखिए पूरी तरीके से सही है। Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone के साथ करने वाले हैं, महिंद्रा थार को इस फोन के ऊपर चढ़ाएंगे। जी हाँ, देखेंगे कि फोन टूटता है या नहीं।
और लिटरली हर एक टेस्ट में ये smartphone पास हो गया और मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone, खास करके ड्यूरेबिलिटी के मामले में। तो अगर नॉर्मल पानी में गिर जाता है, अचानक से पान, हाँ, पॉकेट से फ़ोन गिर जाता है तो फ़ोन को लिटरली कुछ नहीं होगा। यहाँ पे देखिए महिंद्रा थार को इस फ़ोन के ऊपर चढ़ाया और सच बता रहा हूँ डिवाइस को कुछ नहीं हुआ है और पूरी तरीके से मिट्टी भी गीली है और उबड़ खाबड़ यहाँ पे मिट्टी है एंड उसके बावजूद भी फ़ोन को कुछ नहीं हुआ है। और हर एक एक्सट्रीम टेस्ट में ये डिवाइस सर्वाइव किया, डिवाइस टिका रहा, फ़ोन बिल्कुल भी अच्छा है। IP 69 खास करके मैं कहूँगा कि वाटरप्रूफ के मामले में डिवाइस बेस्ट है। तो आप लोगों ने देखा है Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone की durability test जो इस डिवाइस के ऊपर मैंने किया है। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। एक दो बार नहीं, मैंने काफी बार इस smartphone को durability test किया है। गाड़ी के नीचे यहाँ पे रखा है, गाड़ी के ऊपर यहाँ पे गाड़ी चढ़ाया है, पानी के अंदर बार बार इस smartphone को डाला है, फिर भी फ़ोन सच में गाइस थोड़ा सा यहाँ पे कैमरा पार्ट में क्रैक हुआ था एंड बाकी फ़ोन को कुछ नहीं हुआ। तो ये थे दोस्तों Oppo F27 Pro Plus 5G smartphone की Unboxing एंड इसी smartphone की durability test. उम्मीद है आप सबको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड जय हिंद।